नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर राजस्थान से आ रही है। राजस्थान में बची हुई एक सीट श्री करणपुर सीट पर आज उपचुनाव हो रहे हैं। सुबह से ही चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तमाम लोग वोट डालते हुए नजर आ रहे हैं। श्री करणपुर विधानसभा सीट की बात करें तो लगभग दो लाख से अधिक की संख्या यहां पर नजर आती है और तमाम लोग अपने वोट का प्रयोग करते हुए यहां पर मतदान करते हुए नजर आ रहे हैं। और इसी बीच आपको ये भी बता दें कि यहाँ पर, अ, तमाम पार्टियां अपनी तरफ से बयान भी जारी कर रही हैं। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी की तरफ से कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने भी ट्वीट कर एक बड़ी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि श्री करणपुर के समस्त मतदाताओं से आग्रह है कि आज विधानसभा सीट पर चुनाव में क्षेत्र के विकास, खुशहाली और संविधान के लिए मतदान करें, स्वाभिमान को बचाने के लिए मतदान करें, लोकतंत्र के पर्व में अधिक से अधिक हिस्सा लें और कांग्रेस प्रत्याशी को विजयी बनाएं, ऐसा गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है। और इसी के साथ साथ आपको ये बता दें कि शाम छह बजे तक यहाँ पर वोटिंग की प्रक्रिया चलेगी। इसी बीच कांग्रेस उम्मीदवार की बात करें तो रुपिंदर कुनूर हैं और भाजपा के सुरेंद्र पाल सिंह टीटी समेत बारह उम्मीदवार मैदान में उतारे गए हैं। अब ये देखना होगा कि यहाँ पर जो बातें कही गई हैं, क्या उस बातों में सच्चाई नजर आती है, क्या वाकई कांग्रेस पार्टी इस सीट को जीत लेगी या यहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी अपने दांव पेच आजमा कर इस सीट पर अपनी सत्ता चलाती हुई नजर आएगी। आपको ये भी बता दें कि यहाँ पर दिवंगत गुरमीत सिंह कुन्नूर के बेटे रुपिंदर सहानुभूति लहर पर सवार हैं, जबकि भाजपा के सुरेंद्र पाल को पहले ही भजनलाल सरकार में राज्य मंत्री बनाया जा चुका है। अब यहाँ पर यह देखना होगा कि क्या कुछ यहाँ पर चुनाव प्रक्रिया के दौरान होता हुआ नजर आता है। क्या यहाँ पर जो एक्शन भारतीय जनता पार्टी पर लेने को कहा गया था कि जो यहाँ पर, अ, आपको बता दें कि सुरेंद्र पाल सिंह टीटी हैं, उनको जो, अ, भजनलाल सरकार में जगह दी है, राज्य मंत्री बनाया गया है, क्या इसके खिलाफ जो कांग्रेस पार्टी उतरी थी, क्या इसका असर इस सीट पर होने वाले चुनाव पर देखने को मिलेगा? क्या यहाँ पर बड़ा बदलाव होगा? क्या चुनाव आयोग कोई फैसला ले सकते हैं? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news. धन्यवाद।